हेलो फ्रेंड्स, आज है 7 मार्च और आज टेंथ क्लास का english का पेपर हो चुका है और बहुत ही अच्छा पेपर आया है, काफ़ी इजी क्वेश्चन आए हैं। तो चलिए इसके Answer key मैं आपके लिए लाया हूँ, चेक कर लेते हैं कि कैसे प्रश्न आए हैं। 80 नंबर का ये question paper था और इसमें जो पहला प्रश्न है वो पैसेज से पूछा गया है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम पे आधारित ये पैसेज था और इसमें कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे गए, जिसमें थ्री गोल्स, पहला क्वेश्चन है three goals of India are, इसका राइट आंसर है freedom, independence and economic development. चारों ही इसके राइट ऑप्शन है। इसके बाद चलते हैं next question, who has three goals to be achieved for India, है ना। ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का पैराग्राफ पूछा है और उसमें इसका आंसर सी होगा, doctor APJ Abdul Kalam. What will help Indians to get respect of other countries, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, economic development. Who is responsible for the development of India, इसका राइट आंसर है इंडियंस, पैराग्राफ में लिखा हुआ है पैसेज में ये। अगला जो क्वेश्चन है, choose the, choose the similar word of the following from the passage. Power of sight का सिमिलर यानी कि समान अर्थ वाला, अ, शब्द यहाँ पे चुनना था और वो है विजन यानी कि दृष्टि। Choose the opposite word of the following hinder, ये होता है अंकुश लगाना, तो इसका अपोजिट हो जाएगा कंट्रीब्यूट। सेकंड क्वेश्चन भी एक पैसेज ही था। I walked along, I walked along the street of Delhi, I wondered what the history of my country meant to me. Here was a land where man had achieved. ये दिल्ली की गलियों पे आधारित एक और दिल्ली के इतिहास पे आधारित एक पैसेज है, जिसमें जो क्वेश्चन पूछे हैं इसमें, इसमें राइटर और शोभन लाल दोनों का एक, अ, डिस्कशन चल रहा है, उसी पे कुछ प्रश्न पूछे हैं। Where was the writer walking, तो into the, into the streets of Delhi, इसका राइट आंसर आ जाएगा। In which field had the man on the earth got achievements, इसमें पे-, हमारे पैसेज में ही बहुत सारे इसमें शब्द दिए हुए हैं, astronomy, algebra, architecture, even poetry, music and arts, ये जितने भी एरियाज हैं ये सब इसके आंसर हो रहे हैं। इनमें, अ, मैन हेड इस लैंड पर अचीवमेंट प्राप्त किए हैं। और तीसरा प्रश्न है, where did the writer meet Sohan Lal, इसका सही जवाब है ये सी, कनॉट सर्कस वाला। Who said hello to the writer, ये भी पैसेज में कन्वर्सेशन में है, इसका जो राइट वर्ड है वो है शोवन Lal. Whose friends are described in the passage, ये भी सोहन लाल के फोर फ्रेंड्स हैं। इसमें who started speaking very fast, इसका आंसर होगा younger man. Who translated for the writer, तो सोहन लाल ही आंसर है इसका। और यहाँ पे जो लास्ट वाला क्वेश्चन पूछे हैं उसमें एक में पूछा है सिमिलर वर्ड, विशिंग का सिमिलर वर्ड क्या है, तो इसमें ग्रीटिंग्स एक वर्ड आया हुआ है, वो इसका आंसर हो जाएगा। और स्टॉप्ड का जो है अपोजिट पूछा हुआ है, तो स्टार्टेड, रुका हुआ और स्टार्टेड, इसका अपोजिट पूछा है इसलिए स्टार्टेड हो जाएगा। नेक्स्ट सेक्शन बी में ये जो हमारा पैसेज थे, ये दोनों पैसेज छः नंबर का पहला पैसेज था और नौ नंबर का दूसरा पैसेज था। इसके बाद सेक्शन बी में हमें राइटिंग सेक्शन आ गया ये, इसमें एक पाँच नंबर की पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है। इमेजिन यू आर सुषमा और Param living in Amritsar, your sister has secured 95% in board examination, write letter of congratulation to her on this occasion. बहुत ही ईजी वे में क्लासरूम में करवाया हुआ क्वेश्चन है। इसमें अमृतसर में रहने वाली आप सुषमा हैं, आपको स्वयं को सुषमा मानते हुए अपनी बहन को एक पत्र लिखना है, बधाई पत्र, जिसमें उसने पिचो-, पिचानवे प्रतिशत बोर्ड परीक्षा में प्राप्त, अंक प्राप्त किए हैं। और, और इसके अथवा में जो दिया है, you are Siddhi Siddharth studying in tenth class in G S S S Kota, you can't afford board fees at your as your father is sick, और एप्लीकेशन लिखनी है principal of your school to arrange your board fees as you are an intelligent student, do not want to waste one year of your education. इसमें हमें स्वयं को सिद्धि या सिद्धार्थ मानते हुए प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिखनी थी जिसमें हमारी बोर्ड फीस के लिए व्यवस्था कर सके, क्योंकि आपके पिताजी बीमार है तो आप इसको अफोर्ड नहीं कर सकते। बहुत ही ईजी पेपर और बहुत ही अच्छे राइटिंग कम्युनिकेशन का आया ये। चौथा क्वेश्चन पाँच चार नंबर की इसमें स्टोरी पूछी है। एक तो है फार्मर एंड फोर सन्स या हिडन ट्रेजर, और दूसरी है हेयर एंड टॉर्टोइज या रेबिट एंड टॉर्टोइज वाली, खरगोश और कछुए की, और चार एक किसान के चार पुत्र। बहुत ही सरल स्टोरीज पूछी गई है। पांचवें प्रश्न में हमें इस चित्र को देखते हुए अस्सी शब्दों का एक शॉर्ट पैराग्राफ लिखना था जो, अ, पानी की बचत पर आधारित है। ये भी बहुत ही सरल अस्सी शब्दों में लिखना है, आठ लाइन। ये है ग्रामर पोर्शन सेक्शन सी। इसमें क्या है, fill in the blanks with appropriate forms of the verb, हाँ correct form of the verb का ये क्वेश्चन है। The train reach the station before I reach there, यहाँ पे वर्ब की सेकंड फॉर्म है तो हमेशा यहाँ पे आएगा हेड लग जाएगा, हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो ये हो जाएगा had reached. My mother always worship God in the morning, यहाँ पे ऑलवेज है यानी कि हमेशा की बात है, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस ई एस यहाँ पे हो जाएगा worships. Next, he has he arrive at his destination by now. तो यहाँ हमें कल्पना की गई है कि अभी वो पहुँच चुका होगा, तो ही, he will have arrived इसमें आ जाएगा, फ्यूचर टेंस की बात हो गई है। और लास्ट वाले में I learn English since last year, तो सिंस आया हुआ है तो ये सीधा सीधा परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में जा रहा है, since for perfect continuous tense का। तो यहाँ पे हो जाएगा I have, क्योंकि इसको प्लूरल माना जाता है, I have been learning English since last year. सातवें प्रश्न की बात करते हैं। The teacher said to the student you are good students. Reported speech का डायरेक्ट इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करना है, द, तो इसका हो जाएगा द टीचर सेड टू को टोल्ड में कन्वर्ट कर देंगे, told the students that, you को चेंज करेंगे ऑब्जेक्ट से, तो यहाँ पे प्लूरल है ये, तो दे हो जाएँगे, दे और आर का प्रेजेंट टेंस पास्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, they were good students. Next अगला वाला, he said to me did you read newspaper before going to school. ये भी रिपोर्टेड स्पीच इसका डायरेक्ट दिया हुआ है, इनडायरेक्ट क्या होगा, ही, और यहाँ क्वेश्चन पूछा है इसलिए ये बनेगा आस्क्ड, ही आस्क्ड मी, और फिर क्वेश्चन मार्क है इसलिए if you को मी से चेंज करेंगे तो आई, और ये पास्ट सिंपल हो रहा है did you read, तो इसको I had, क्योंकि ये परफेक्ट में कन्वर्ट हो जाए, I had read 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 newspaper after going to school, before को आफ्टर में कन्वर्ट कर सकते हैं, आफ्टर गोइंग टू स्कूल या before going to school. Fill in the blanks with, with a verb in agreement with its subject. तो यहाँ पे रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है वर्ब के साथ। तो Harry with his friends, Harry with his friends, uh, for a walk daily, तो यहाँ पे आ जाएगा गोज, क्यों, क्योंकि ये सिंगुलर पर्सन हो रहा है। और among all the students he different in his opinion, अकेले की बात है तो वाज आ जाएगा, पहले में हो जाएगा गोज और दूसरे में हो जाएगा was. Change the following sentence into passive voice. इसमें सीधा सीधा कुछ नहीं करना है, do it दिया हुआ है तो आपको लिखना होगा you are ordered to do it, ये इसका कन्वर्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है my mother gave me a beautiful gift, तो दो ऑब्जेक्ट हो रहे हैं, मी भी है और ए ब्यूटीफुल गिफ्ट भी है, तो I gave है वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो I was given a beautiful गिफ्ट बाय प्लस बदला करता my mother, that is the right answer. जो दसवां प्रश्न है वो फ्रेम, फ्रेमिंग क्वेश्चन है, गॉड एग्जामिन्स ऑल, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डैश ऑल, तो हु डज एस हट जाएगा और ये हो जाएगा who does examine all, question mark लग जाएगा। नेक्स्ट वाला है question tag, student don't waste their time, तो यहाँ डोंट आ रहा है तो क्या स्टूडेंट अपना समय व्यर्थ नहीं करते हैं, क्या वे करते हैं, तो do they, sign of interrogation. अब यहाँ पे टेक्स्ट बुक का पोर्शन आ चुका है। टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन, ये एक पहले, सबसे पहले तो एक पैसेज है, read the passage and given the answer, ये भी बहुत ही ईजी था। इसमें ये जो फर्स्ट वाला है इसका आंसर है to sleep out, to sleep out of house, और वैली स्टूड लुकिंग फ्रॉम, इसका राइट आंसर है doorway. Valley used the horse of mother's nap in excursion, इसका आंसर है excursion. Where did the bus roll on, इसका भी पैसेज में आंसर दिया हुआ है, the bus rolled on across a bare landscape, the bus rolled on across a bare landscape. बाकी दो क्वेश्चन भी बहुत ही सरल थे, आप कमेंट करके बताना कि अब इतने से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। बहुत ही अच्छा पेपर आया है। सेकंड वाला भी पायलट वाला जो सीन पैसेज है, इसमें the pilot could not see where he was because he has, तो उसका रेडियो भी गुम गया था और उसका कंपास भी गुम गया था, इसलिए उसको पता नहीं लग रहा था वो कहाँ है। Where did the pilot lose himself, तो लिखा हुआ है इसमें इन द स्टॉर्म, स्टॉर्म आने की वजह से वो अपने आप को वो गुम गया था। What was seen by the pilot, aeroplane देखा उसने एक और। What was the name of the aeroplane of the pilot, Dakota लिखा हुआ है उसमें। What is the similar word of, uh, the following from the passage, sufficient, तो इसकी लास्ट लाइन में एक वर्ड लिखा हुआ है इनफ, इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद चार में से कोई तीन क्वेश्चन करने थे, ये छः नंबर का था प्रत्येक क्वेश्चन, दो नंबर का था, और तेरहवा क्वेश्चन ये पाँच नंबर का, बहुत ही इजी है, टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आए सारे। और इसके बाद में ये चौदहवा, इसमें भी हमें answer any one of the following करना था, कोई एक ही करना था। फिफ्टींथ में भी ये पोएम दी हुई है और इस पोएम हमें ये आंसर लिखने थे। और जो लास्ट में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए हुए हैं, चूज द करेक्ट, तो who were secret agents Ausable and Max, दोनों सेक्रेट एजेंट थे। How old was Anil, about 25 years and What was the name of the dog, है ना, इसमें राइट आंसर है ट्रिकी। इस तरह से ये बहुत ही इजी पेपर आज का आया था बच्चों, और उम्मीद है कि आपने बहुत ही अच्छा पेपर किया होगा। और अगर आपको ये Answer key और ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और best of luck for upcoming exam. और ऐसे ही सारे, अ, अपडेट्स के लिए Avika Education चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.